हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे head and shoulder pattern के बारे में। दोस्तों, ये head and shoulder pattern बहुत ही हाईली एक्यूरेट पैटर्न है। अगर आप इस पैटर्न का अच्छे से इस्तेमाल करना सीख जाते हैं तो दोस्तों आप share market से एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। दोस्तों, इस पैटर्न की एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है। सभी लोग जो हैं, जो भी इसको ट्रेड करते हैं वो हमेशा प्रॉफिट में ही रहते हैं। तो आप सभी अगर इस पैटर्न को लाइव चार्ट में आइडेंटिफाई करना सीख गए तो समझ लीजिए कि आप जो हैं एक बहुत ही अच्छे। दोस्तों, share market में रोज़ाना जो है बहुत सारे लोग आते हैं और वो ट्रेडिंग करना शुरू कर देते हैं, पैसे का इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं, लेकिन उन्हें प्राइस एक्शन या फिर कि कोई भी जो है कैंडलस्टिक पैटर्न इन किसी का भी ज्ञान नहीं होता और वो अननेसेसरी ही ट्रेड लेते रहते हैं। जैसे ही कोई ग्रीन कैंडल बन गई तो बाय कर लिया, रेड कैंडल दिखी तो सेल कर लिया। तो इस तरह से वो लोग जो है हमेशा लॉस ही करते हैं, कोई भी ऐसे प्रॉफिट नहीं बना पाता। दोस्तों, अगर आप जो है इस तरह से किसी भी पैटर्न, जैसे कि head and shoulder pattern है ये, अगर आप इसका अच्छे से यूज करना सीख जाते हैं तो आप डेफिनेटली जो है प्रॉफिट ही कमाएंगे। दोस्तों दोस्तों अगर आप इस पैटर्न को लाइव चार्ट में आइडेंटिफाई करना सीख जाते हैं सही लेवल्स पर, जैसे सपोर्ट या रेजिस्टेंस पर अगर आप इसको ढूंढना सीख जाते हैं तो आप जो है इस मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट बना करके ले जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज डिस्कस करते हैं head and shoulder pattern के बारे में। देखिए दोस्तों, ये पैटर्न जो है तीन चीज़ों से मिलकर के बना होता है, शोल्डर से, हेड से और शोल्डर। इसमें दो शोल्डर होते हैं और एक हेड होता है। जैसे ही इंसानों का शोल्डर होता है और दो मतलब दो शोल्डर होते हैं इंसानों के और एक हेड होता है, ठीक उसी तरह से ये पैटर्न भी head and shoulder pattern कहलाता है। दोस्तों देखिए, ये पैटर्न तीन स्विंग से मिलकर के बनता है। फर्स्ट स्विंग ये है, सेकंड स्विंग ये है और थर्ड स्विंग ये है। तो तीन स्विंग से मिलकर के ये पैटर्न कंप्लीट होता है। जैसे ही प्राइस यहाँ से देखिए फर्स्ट स्विंग लगाता है और फिर जो है नीचे आता है और यहाँ से फिर से प्राइस ऊपर की तरफ चला जाता है और यहाँ से स्विंग लगा करके फिर से नीचे आ जाता है। जहाँ से पहले ऊपर गया था ठीक वहीं से फिर से ऊपर जाता है और एक स्विंग लगाता है। दोस्तों ऊपर ये जो है यहाँ तक, ये यहाँ से इतना ही ऊपर आएगा या थोड़ा बहुत ज़्यादा ऊपर भी जा सकता है या नीचे भी रह सकता है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये बराबर ही शोल्डर जो है दोनों बराबर ही होंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। तो आप ये देखिए यहाँ से फिर से नीचे आएगा। तो आपको करना क्या है, ये जो है ये लाइन जो है इसकी नेक लाइन होती है दोस्तों, जैसे इसको गर्दन बोलते हैं हिंदी में, ये नेक लाइन कहलाती है। जैसे ही प्राइस इस नेक लाइन को क्रॉस करता है यहाँ से, तो हमें यहाँ पे एंट्री बना लेनी है अपनी सेलिंग की। दोस्तों ये head and shoulder pattern selling के लिए है और एक ये रिवर्सल पैटर्न है। तो दोस्तों यहाँ से हमें सेल की एंट्री कर लेनी है और स्टॉप लॉस हमारा ठीक इस शोल्डर के थोड़ा सा ऊपर रहेगा। मान लीजिए कि अगर ये पाँच रुपये का स्टॉप लॉस बनता है यहाँ तक शोल्डर तक, तो हमें बीस तीस पैसे ऊपर तक का स्टॉप लॉस लगा लेना है। कई बार जो है बफर दे के स्टॉप लॉस लगाना चाहिए।
तो दोस्तों यहाँ से एंट्री कर लेनी है और टारगेट हमारा जो है इस शोल्डर के डबल होना चाहिए। मान लीजिए ये शोल्डर जो है दस रुपये का है, इसकी मतलब लंबाई दस रुपये की है, तो हमें टारगेट ठीक यहाँ पर बीस रुपये का रखना है। तो इस तरह से हमें जो है इसमें काम करना है। चलिए दोस्तों देखते हैं कि चार्ट में हमें इसे किस तरह से आइडेंटिफाई करना है। मान लीजिए दोस्तों किसी भी स्टॉक का जो है वो बहुत ही ज़्यादा अप ट्रेंड में चल रहा है, कोई भी स्टॉक या फिर बैंक निफ्टी निफ्टी कोई भी जो है अप ट्रेंड में चल रहा है, ये हर जगह काम करेगा दोस्तों, किसी भी सेगमेंट में चाहे यूज़ कर लीजिए, हर जगह काम करेगा। जैसे कि अप ट्रेंड चल रहा था बहुत ही तेज़, तो दोस्तों ये चार्ट पैटर्न अप ट्रेंड में ही आपको दिखेगा। तो देखिए यहाँ से इसने पहला स्विंग लगाया और फिर प्राइस यहाँ से ऊपर चल दिया, फिर यहाँ से जो है इसने नीचे की तरफ आया और अपनी नेक लाइन पे आकर के फिर से ऊपर गया और दूसरे शोल्डर को बना दिया। तो राइट शोल्डर यहाँ पे बन चुका है और फिर से जो है नीचे आ गया प्राइस। तो दोस्तों जैसे प्राइस इस नेक लाइन को क्रॉस करेगा तो आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं सेलिंग की। तो दोस्तों देखिए दोस्तों देखिए अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं तो आप जो है सेल कर सकते हैं। अगर आप जो है किसी भी स्टॉक का या निफ्टी बैंक निफ्टी का पुट ऑप्शन खरीद सकते हैं यहाँ से, क्योंकि यहाँ से मार्केट नीचे गिरती है और टारगेट आपका जो है वन इस टू टू रहेगा या फिर वन इस टू थ्री का रहेगा, यानी कि एक अनुपात दो का टारगेट या फिर एक अनुपात तीन का टारगेट रहेगा आपका यहाँ पे। दोस्तों दोस्तों आपको इस पैटर्न को हमेशा ही एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ही देखना है। जैसे कि किसी भी स्टॉक में रैली आई हुई है, पाँच छः दिन से लगातार ऊपर की तरफ बढ़ता चला जा रहा है, तो आपने देख लेना है कि वहाँ पे head and shoulder बन रहा है अगर, तो समझ लीजिए कि वहाँ से अब जो है पूरा का पूरा ट्रेंड जो है चेंज होने वाला है। तो दोस्तों ये एक रिवर्सल पैटर्न है। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको ये पैटर्न समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि मैं जो हूँ इस चैनल पे आने वाले चार्ट पैटर्न्स के बारे में भी डिस्कस करना है दोस्तों।